आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। भोपाल में आज कुछ और संक्रमित रोगियों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद राजधानी में कोविड 19 से पीड़ित रोगियों की संख्या चौवन हो गई है, जबकि एक मरीज की मौत हो गई है। वहीं राज्य में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या 200 के पार हो गई है। राज्य में इस बीमारी से अब तक चौदह लोगों की मौत हो चुकी है। भोपाल के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी सुधीर कुमार डेहरिया ने बताया है कि आज पॉजिटिव पाए गए सभी रोगी स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी हैं। इस बीच जिला प्रशासन ने भोपाल में कल मध्य रात्रि से सख्ती से बंद करने की घोषणा की है, जिसमें प्रत्येक परिवार के केवल एक व्यक्ति को ही मेडिकल स्टोर और दूध की दुकानों से खरीदारी करने की अनुमति दी गई है। आज भोपाल में सड़कें सुनसान दिख रही हैं। डेयरियों और मेडिकल स्टोरों को छोड़कर सभी दुकानें अगले आदेश तक बंद हैं। उधर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं और चिकित्सा कर्मियों से बात की। दूसरी ओर इंदौर में वायरोलॉजी लैब की क्षमता पांच गुना बढ़ गई है। वहीं नई दिल्ली मरकज से लौटे अशोकनगर जिले के व्यक्ति की कोरोना जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। हालांकि एहतियातन जिले में सख्ती बरती जा रही है। उधर असम से विदिशा जिले के सिरोंज में जमात के साथ आया एक युवक कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। फिलहाल युवक का भोपाल में उपचार किया जा रहा है। सिवनी जिले में कर्फ्यू का उल्लंघन करने पर सत्रह लोगों को गिरफ्तार किया गया है। मंडला कलेक्टर ने बाहर से आने वाले हर व्यक्ति का स्वास्थ्य परीक्षण कर उसे चौदह दिन के लिए क्वारंटीन किए जाने के निर्देश दिए हैं। नीमच में कलेक्टर ने लॉकडाउन का उल्लंघन करने और कालाबाजारी करने पर कई दुकानों पर कार्रवाई करते हुए लॉकडाउन खुलने तक उनका लाइसेंस निरस्त कर दिया है। सतना से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले में महिला स्व सहायता समूहों द्वारा मास्क और सैनिटाइजर का निर्माण किया जा रहा है। पेश है एक रिपोर्ट।
सतना जिले में कोरोना वायरस से बचाव के लिए जिला प्रशासन द्वारा हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। जिले में अभी तक कोई भी व्यक्ति कोरोना वायरस से पीड़ित नहीं पाया गया है। वहीं जिले में जिला पंचायत ने अनूठी पहल कर सरकार की ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत स्व सहायता समूह की महिलाओं द्वारा मास्क तैयार कर ग्राम पंचायतों के सरपंच एवं सचिव के माध्यम से ग्रामीणों तक मास्क एवं सैनिटाइजर पहुँचाया जा रहा है। आकाशवाणी समाचार के लिए सतना से मैं लाल बहादुर तिवारी।
कोरोना संक्रमित मरीजों की बढ़ती संख्या के बीच कुछ अच्छी खबरें भी सामने आ रही हैं। जबलपुर, भोपाल और इंदौर में कुछ मरीजों के स्वस्थ होने के बाद शिवपुरी में भी पहला संक्रमित व्यक्ति ठीक हो गया है। आकाशवाणी से बातचीत में दीपक शर्मा ने बताया कि लॉकडाउन का पालन कर ही कोरोना से बचा जा सकता है।
मैं दीपक शर्मा बोल रहा हूँ शिवपुरी से। चौबीस तारीख को मेरा कोरोना का वो अपना रिपोर्ट आया था, जिसमें मैं बॉर्डर लाइन पॉजिटिव पाया गया था। उसके बाद मेरा क्षेत्रीय चिकित्सा हॉस्पिटल में मेरा इलाज चला। तो मैं आप सब लोगों के लिए एक मैसेज छोड़ना चाहता हूँ। कोरोना की इस लड़ाई में अपना आत्मविश्वास ना खोएँ और बिल्कुल धैर्य के साथ में, धैर्य के साथ में अपना इलाज कराएँ और उससे भी पहले अपना, उससे भी पहले सभी लोग अपने अपने घरों में रहें और लॉकडाउन का पालन करें, क्योंकि लॉकडाउन ही एक ऐसी चीज है जिसके जरिए हम इस बीमारी से।
ग्वालियर में भी कोविड नाइन्टीन से पीड़ित अभिषेक मिश्रा और टेकनपुर के अशोक कुमार की जाँच रिपोर्ट निगेटिव प्राप्त हो गई है। आगरमालवा, सीहोर, बुरहानपुर, उमरिया जिले में भी लॉकडाउन का कड़ाई से पालन कराया जा रहा है। केंद्र सरकार ने कहा है कि सोशल मीडिया के एक वर्ग में ऐसी खबरें आ रही हैं जिसमें कोविड नाइन्टीन के नियंत्रण के लिए लॉकडाउन की अवधि को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन की प्रक्रियाओं का उल्लेख किया जा रहा है। सरकार ने ऐसी फर्जी खबरों का खंडन किया है। सरकार ने कहा है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन में ऐसी कोई निर्धारित प्रक्रिया नहीं है। अधिकारियों ने लोगों से ऐसी फर्जी जानकारी से सतर्क रहने को कहा है। आज भारतीय जनता पार्टी का चालीसवां स्थापना दिवस है। पार्टी ने इस बार स्थापना दिवस कोरोना संक्रमण से युद्ध लड़ रहे योद्धाओं को समर्पित किया है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत उन देशों में से एक है जिसने कोविड नाइन्टीन की गंभीरता को समय रहते भांप लिया और तुरंत एहतियाती कदम उठाए। आज भाजपा कार्यकर्ताओं को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि केंद्र ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए एक के बाद एक फैसले लिए। उन्होंने कहा कि इस महामारी से निपटने के लिए भारत के प्रयासों की दुनिया भर में तारीफ हो रही है। प्रदेश में भी पार्टी कार्यकर्ताओं द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए सुबह दस बजे अपने घरों में पार्टी का झंडा फहराया। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने घर में रहकर पार्टी और पार्टी के महापुरुषों से संबंधित साहित्य का अध्ययन किया और चालीस लोगों से टेलीफोन आदि पर संपर्क करके पीएम केयर फंड में कम से कम सौ रुपये जमा कराने का आग्रह किया। पार्टी प्रत्येक परिवार तक घर में बने हुए कम से कम दो मास्क पहुंचाने का अभियान चला रही है। साथ ही पुलिस प्रशासन, चिकित्सा से जुड़े हुए लोग, सफाई कर्मचारी, बैंक और पोस्ट ऑफिस तथा अन्य सभी प्रशासनिक अधिकारियों और कर्मचारियों के प्रति चालीस परिवारों से धन्यवाद प्रस्ताव पारित कर सौंपेगी। जैन संप्रदाय के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर भगवान महावीर की जयंती आज देश भर में मनाई जा रही है। जैन समुदाय के लिए महावीर जयंती सर्वाधिक शुभ अवसरों में से एक है, जिसका धार्मिक जीवन में विशेष महत्व है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने महावीर जयंती के अवसर पर देशवासियों को बधाई दी है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ट्वीट कर कहा है कि भगवान महावीर की सत्य और अहिंसा की शिक्षा आज भी प्रासंगिक है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि भगवान महावीर करिश्माई और प्रभावी आध्यात्मिक हस्तियों में से एक थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भगवान महावीर का जीवन सत्य, अहिंसा और सादगी पर आधारित था और ये हमेशा लोगों के लिए प्रेरणा का विषय बना रहेगा। प्रदेश में भी महावीर जयंती पारंपरिक हर्षोल्लास के साथ मनाई जा रही है। अशोकनगर से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में जैन समुदाय के लोग घरों में चौबीस दीपक जलाकर इस पर्व को मना रहे हैं। उधर टीकमगढ़ में लॉकडाउन के चलते महावीर जयंती पर निकलने वाली शोभा यात्रा नहीं निकलेगी। हालाँकि समाज के लोगों ने एक हजार आठ राशन किट तैयार की हैं, जिन्हें जरूरतमंदों तक पहुंचाया जा रहा है। खंडवा, दमोह, नरसिंहपुर सहित सभी जिलों में महावीर जयंती मनाई जा रही है।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। पन्ना में पूर्व मंत्री कुसुम मेहदेले ने एक लाख रुपए की सहायता राशि प्रधानमंत्री आपदा राहत कोष में दान दी है। सतना में भाजपा जिलाध्यक्ष ने लॉकडाउन को देखते हुए घर पर पार्टी का झंडा फहराया। होशंगाबाद जिले के तवा डैम के बैक वाटर में नहाने गए तीन बच्चों में से दो बच्चों की डूबने से मौत हो गई। वहीं एक बच्चे को गंभीर हालत में जिला अस्पताल रेफर किया गया है। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी।